समझे अगर आपके किसी दोस्त का एक्सिडेंट हो चुका है, उसके बॉडी से बहुत जादा ब्लड फ्लो हो गया है, अगर उसके बॉडी में बहुत जादा ब्लड फ्लो हो गया है, तो उसके बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है, वो कम हो जाएगा, क्योंकि ब्लड फ्लो जा R-A-A-S Mechanism, KRAS Mechanism जिसके बारे में आज़ कीज़्िए लेकरे देखने बाले बारे मीन है So guys welcome back to my channel Bansar Bhai Guillette Come स्क्राथ करते हमें स्टार्ट करते है अज अगे एho सर्टेंज, बारे क civ अगे रहनम, वोई यह रहनर, स्पेशल मॉॉक्ल साह già का बारे हिए अगर हमारी बॉड़ी में जो ब्लड प्रेशर है वो कम हो जाए उसकी वज़े से होता है अब अगर हम यहाँ पे देखें किस तरीके से पूरी कहानी चलती है हमें पता है हमारी किड्नी के पास नेफरोन प्रेजेंट होते हैं हमारे एक किड्नी में 1 million nephrons होते हैं इस nephron का जो basic structure है वो इस तरीके से होता है तो यहां पर अगर हम सबसे पहले देखे एफ्रेंट आर्ट्री ओला है एफ्रेंट आर्ट्रियों का काम होता है ब्लड को लेकर आना अब यहां से क्या होता है यहां से ब्लड निकलता है और कहा यहां पर जाएगा बोमन स्कैप्सूर के थूर इंटिब्यूस के थूर फिल्टर होके यहां से हमारी बॉड़ी से यूरीन के फॉर्म में बाद में बाहर निकल जाता है अब यहां पर क्या हुआ अगर हमारी बॉड लॉस हो चुका है तो यहां पर यह जो ब्लड प्रेशर होगा एफ्रेंट आर्ट्रियोल में ब्लड प्रेशर कम हो चुका है तो यह जो यहां से पानी वेग्यारा निकलते हैं जितने भी सौर्ट निकलते हैं वह भी कम हो जाएगा अगर यहां पर यह कम हो जाएगा तो मूफ्मेंट ओफ जितना भी पानी और सौर्ट से उनका मू कि अगर पानी बहुत कम हो तो झार ना स्लोव अराम से भैता है तो इसे तरीके से यहां पर प्लड प्रेशर हो चुका एंग ब्लड हमारे में है तो इस कर्डिशन में क्या होगा जो यहां से पानी मूफ कर रहा है वो बहुत देसे पर रियेब्स प्राइबनावई करते है यहां पर यह कहां तक पहुंच गए जो filtrate है यह पहुंच जाएगा DCT तक अब DCT में यहां पर present होते है ऐसे cells जिनका काम होता है sodium को reabsorb करना लेकिन यहां पर तो sodium अब बहुत कम बच्चे है और यहां पर sodium कहां बच्चे जादा पहली बात ब्रेट प्रेशर वैसे ही कम था PCT नहीं जादा sodium और chloride को अब्सॉप कर लिया तो DCT पूर रहा है sodium है का DCT के cells पूर रहा है sodium है कहां तो इस condition में क्या होगा इस condition में यहां पर रोल आएगा RAS mechanism का अगर हम रास mechanism में देखे तो रास mechanism में टोटल तीन cells का रोल आता है सबसे पहला cell जो है वो यहां पर affront arteriol जो है जो ब्लड लेकर आती है उसकी lining पर प्रेजेंट होते हैं इनको बोलते है जक्स्टा ग्लोमारियूलर cells दूसरे cells जो होते हैं यह DCT है DCT में special type of cells होते है जिनका नहीं होता है macula densa आप यहां पर देख सकते हैं काम आएगा हमारे राज सिस्टम में किस तरीके से कहानी होगी देखो सबसे पहली बात एफ्रेट आर्ट्रियोल जो है उतर ब्लड प्रेशर कम है अगर ब्लड प्रेशर कम है तो यह मैसेज को पता चलेगा जक्स्टा ग्लोमारियूलर इसे अगा नोर्मली ब्लोमारियूलर जो प्रेशर कियो हैं कि यहां पर प्रेश्र डेक्रीजर हो चुका है तो प्रो रेणिन को किसमें करतें उसी के साथ यहां पर activation की होगा इनका क्योंकि यहां पर McCullormale डेहन सेंस कर लेंगे कि क्या बेंस्ने कि लेस्ट सोडियम प्रेजन को बूरें सेंस करडेगे कि क्या प्रेजसेंट गट प्रेशर होगा, तो वो GG को वैसे भी एक्टिवेट कर देगा तो दोनों ही मिल्की यहान पन पर क्या कर देंगे? Prorenine को renine में convert कर देंगे अब renine यहाँ पर आ चुका है? कहां पर आ गया? Ranine आ चुका है ब्लड में अब अब रहनेन यहां पर ब्लड में जाकर क्या क्या करेगा एक एक करके हम समझते हैं ब्लड जो है वो यहां से फ्लो कर रहा है फ्लो कर रहा है फ्लो कर रहा है ब्लड यहां पर कहां आ गया लीवर में आ गया क्या बनाए इसने एंजीयो टेंसीनो जन बनाता है यहां पर यह रेनिन जो है क्या करेगा इस एंजीयो टेंसीनो जन को कनवर्ट कर देगा किसमें कनवर्ट कर देगा यह कनवर्ट कर देता है इसको एंजीयो टेंसिन वन में यहां पर बन गया एंजीयो टेंसिन वन एंजीयो लंग्स के पास, लंग्स के पास पता है, अप्विसी बात है, लंग्स के पास भी क्या प्रेजन्ट होती है, ब्लड वैसल्स प्रेजन्ट होती है, तो लंग्स के पास यहां पे जो ब्लड वैसल्स है, इनके जो सेल्स है, इनके सेल्स है, इनको क्या बोल सकते है, वैस्क्यूल Synthesys करते हैं यह आपर S-C-Synthesys करते हैं Ace का मतलब क्या होता है? Angiotensin converting Inzyme नाम से पता चण रहiesta है यह क्या करेंगे, यह यहां पर siz को convert करदेंगे? Angiotensin 1 को convert करदेंगे तो यहाँ पर इननोंने कर दिया Angiotensin one को convert कर दिया किसमे angiotensin 2 में यहां पर क्या हो गया angiotensin 2 आ गया अब यह जो angiotensin 2 है यह ब्लड में है अब यह अलग अलग जगा पर चाहेगा और अलग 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 रोल्स प्ले करेगा जैसे कि अगर मैं यहां पर देखू सबसे पहले यहां पर माल लेते कि कहां गया है सबसे पहले गया adrenal cortex के पास adrenal cortex क्या होता है adrenal एक gland है जो कि हमारी kidney के जस्ट उपर प्रेसेन होता है यह adrenal cortex में यहाँ पर यह release करवाएगा एक molecule को जिसका नाम होता है eldo-sneron किसको release करवाता है ELdo-sneron को release करवाता है कहां से release करवाएगे किसको बोला है release करने के लिए कहा है glomerulosa को यहां पर जो specific हिस्सा होता है adrenal cortex का भी दोना glomerulosa उसको बोला कि तो endosteron release कर, endosteron एक steroid hormone है, यहां पर एक ऐसा hormone होता है, steroid hormone होगा, यह जो steroid hormone है, अब यह किसके पास राएगा, DCT के पास राएगा, यह जो DCT थी, इस DCT के पास जाएगा, DCT के पास भी कौन से cells के पास जाता है, principal cells के पास जाता है, principal cells को बोलता है कि भाई क्या कर रहे हो, sodium नहीं है, sodium को reabsorb करो, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर इस तरीके से अगर मैं बोलू, इस तरीके से यहां पर यह principal cell present है, समझो इस तरीके से यहां प्रिंसिपल सेल प्रेजेंट है, प्रिंसिपल सेल के इस तरफ ब्लड है और इस तरफ लूमन है, इस तरफ ब्लड है और इस तरफ इसके लूमन प्रेजेंट है, प्रिंसिपल सेल के इस तरफ प्रेजेंट है, इनके इस तरफ प्रेजेंट होगी ब्लड वेसल और इस तरफ प से क्या पास हो रहा है यूमन से क्या पास हो रहा है यूरिन तो यहां पर यह क्या करेंगे एल्डोस्ट्रण इसको मेसेज देगा कि क्या बनाओ sodium channel बनवाओ sodium channel की वज़े से क्या होगा urine से sodium incest के पास आजाएगा तो यहाँ पर जो urine पास हो रहा था हो उसमें से बोला कि sodium हमें दो इसी के साथ साथ यह यहाँ पर एक और चीज़ करेगा यह यहाँ पर sodium proton anti-porter बनाएगा sodium proton proton pump बनाएगा जो क्या करेगा जो यहाँ पर sodium को पंप कर रहा है ब्लड में और proton को इस चरफ पंप कर रहा है तो फाइनली इन चीज़ों की वज़े से ब्लड में sodium का वाउंट भढ़ गया पहले इसने क्या क्या सोडियूम चानल से sodium को सेल में लिया फिर sodium proton pump से sodium को ब्लड में पास किया तो फाइनली यहाँ पर क्या हुआ sodium ब्लड के अंदर आ गया इसी के साथ यहाँ पर यह क्या करेगा यहाँ पर यह potassium को बाहर बेज देगा बाहर मतलब यूरिन में बेज देगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं potassium का secretion करवाता है sodium का reabsorption करवाता है sodium का reabsorption करवाया potassium को यूरिन में भेज दिया अब यहाँ पर sodium आ रहा है तो अब्विस से बात है अगर sodium आएगा तो osmotic pressure बिगडेगा तो sodium को कौन फॉलो करेगा water भी फॉलो करेगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा water का भी reabsorption हो जाएगा तो sodium भी reabsorption हो रहा है water भी reabsorption हो रहा है अगर water का reabsorption होगा तो उसकी वज़े से यहाँ पर क्या होगा blood pressure भड़ेगा तो अगर आप यहाँ पर क्या कर रहे हो water reabsorption कर रहे हो तो आपने यहां पर चॉप का ब्लड प्रेशर कम हो गया तो इसको भी आपने इंक्रीज कर लिया इसे के साथ साथ यहां पर कहानी खतम नहीं होती है जो यह एंगियो टेंसिंग टू है ना यह और भी कहीं जाता है और जाता है यह PCT के पास जाता है 30T के पास पर जाके क्या बोलता है कि अरे तुम sodium proton लगाओ और क्या करो sodium का reabsorption करो यहाँ पर भी है क्या message देगा कि sodium proton pump लगाओ और sodium का reabsorption करवाओ तो यहाँ पर भी है same काम करवाता है दूसरी चीज़ हो गई अगर हम यहाँ पर और देखें तो angiotensin 2 जो है वो यहाँ पर vasoconstrictor के तौर पर भी एट करता है vasoconstrictor का मतलब क्या होता है vasoconstrictor का मतलब है कि जो blood vessel है उसके diameter को reduce करता है समझो पहले blood vessel इतनी मोटी थी अब blood vessel को क्या कर दिया है पतली कर दिया हमें पता है है जबी आप किसी चीज़ को पत्ली कर दोगे तो वहाँ से चीज़ें को पास होने के लिए मुष्किलोहगी ऐसा ही आप समझसके है रोड में पहले इतनी बड़ी रोड थी फिर एक दम से रोड हो जाती है तो कितना traffic हो जाता है जब road पती हो जाती है सिम्मेल अगर हमने blood vessel को पतला कर दिया तो यहां से pressure भढ़ जाएगा तो कि ब्लड बोल रहा है पर पास होने दो तो यहां पर pressure भढ़ेगा तो यह कैसे act करता है as a vessel constructor के तौर पर भी act करेगा और blood pressure को भढ़ाएगा त्झालमा उर्ट यह कूले, इसके अलावा धर हम यहां पर देखे हम यहं नहीं पर है, नहीं नहीं को यह हैगा, बेंस सबाइज यह आगा यह ने? ADH को सिक्रीट करवाता है ADH का मतलब क्या होता है Vesopressin इसका काम भी होता है Water को Reabsorb करना तो यह भी यहाँ पर क्या बोलेगा DCT को कि तू क्या कर Water का Reabsorption कर तो Water का Reabsorption होगा आप पानी पियेंगे उसी के साथ साथ आपका Sodium अंदर आ रहे है इसकी वज़े से पानी आ रहा है तो इन सब चीजों की वज़े से आपका जो Blood Pressure हो इंक्रीज हो जाएगा तो इस तरीके से यहाँ पर रास मेकानिजम चलता है अगर हम अच्छे से फिर से एक बार समझने की कोशच करें तो क्या हो रहा है यहाँ पर मैजन घ्लिय वेार तो से हम4 आ जीसट्रा का यहाँ पर यहाँ पर सल रास siस्टम में आता है अगर सोडियम कम अगा तो मैक्यूला डैंस रास अग्तिव हो जाएगा और प्रेशर कम होगा हो तो एहाँ पर जीजी सptic यहाँ घिवेश निपर कंद यहाँरा माय. कर देगा क्या तो अट्रीनल गैनक के पास जाएग रगो yum टिलेस करो टीश शोडिय पास ऑफ चाहिगा घ्रेम करेंग की 20 बाभ चाहिए ओलर रेडियाज के पास चाहिगा काऊेगा और क्याukt बोलेगा कि तुछ और ब्लु उपस आप पानी पर ब्लड प्रेशर भढ़ जाएगा तो यह सारा जो होता है रास मेकानिजम होता है I hope guys आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा If you like this video do share it with all your friends और animal physiology का next आपको कौन सा lecture चाहिए comment section में जरूर बताईएगा बताईएगा कि यह lecture आपको अच्छे समझ में आ गया है And do not forget to subscribe my channel ऐसे ही topics के लिए